है गाइज वेलकम टो माई चानल इट हेल्दी एंड लिव हेल्दी अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जट पर से सब्सक्राइब कर लेजिए क्योंकि आपको बहुत सारे हेल्दी रेसिपेज मिलने वाले हैं मेरे चैनल में तो आज हम बना रहे हैं ब तो यह जो भुजिया है हम कम तेन में बनाएंगे तो पहले उसको बॉइल करेंगे और फिर उसे स्टर फ्राइब करेंगे तो ऐसे लंबा-लंबा काट लेना है आपको बरबटी जिसे में काट रहे हूँ हूँ इस तरह से एक इंच लंबा रखते हूँ हम काट लेंगे तो यह देखे हमने दो शैलल्स भी ले लिये हैं उसे भी हम इस तरह से पतला-पतला स्लाइस कर लेंगे और डारेक्ट हम सबजी में ही काट के डालेंगे और मैं ले रही हूँ प्याज प्याज में है दिखे में आधा भी isn't you, ले रहे हैं उससे भी बहुत कम दे रही हお願いします इतना ही ले रही हूँ ब्याज बहुत कमолा तो उसकी पत्ते पत्तले तो यह कटके हम डाले मैं सबजी में डाल दिया है तो यह देखे हैं हमने सब्जी काटके त्यार कर लिया है हमने डायक कड़ाई में ही काटके रखा है तो अभी हम ग्यास ओन कर लेंगे तो देखे दोस्तों मैंने पानी नहीं मिला है नहीं तेल मिला है मैंने डायरेक्ट सब्जी को कड़ाई के अंदर डालके ग्यास में चड़ा लिया है अब मैं क्या करूंगी इसमें धकन लगा दूंगी और जितनी भी नमी उन सब्जियों में है उसी नमी से यह सब्जी पकेगी तो अभी में धकन लगा दूँगी और हम इसे दो से तीन मिनिट तक पकने देंगे तो ये देखे दो से तीन मिनिट के बाद आप देख सकते हैं ये सबजी जो है अभी हाफ बॉयल हो गए है यानि कि आधा पक गया है तो अब मैं इसमें हल्दी और नमक मिला लूँगी आपको जो भी मसाले आड़ करने आप आड़ कर सकते हैं मैंने सिर्फ हल्दी और नमक मिलाया है मैंने अभी भी इसमें कोई पानी नहीं मिलाया है तो इस स्टेज में अगर सबजी चिपक रही है तो आप चाहे तो थोड़ा सा तेल डाल सकते हैं मैंने थोड़ा सा तेल डाला था क्योंकि मेरी सबजी चिपक रही थी तो ये मैंने करी पता डाल दिया मैंने सिर्फ फल्दी और नमक डाला है मैंने गोल मिर्चा भी नहीं यूज किया है बिल्कुल भी तीखापन नहीं है इस सबजी में सिर्फ फल्दी और नमक नमक थोड़ा कम इस्तमाल करें तो यह अच्छे से सौटे कर लेंगे हम तो यह देखें दोस्तों हमारे सबजी बनके तयार है स्टर फ्राइट वेजिस बिल्कुल तयार है आप चाहें तो कोई भी सबजी यूज कर सकते हैं मैंने यूज किया है फूल गोभी और बर्बर्टी आप अपने घर में जरूर ट्राइ करके देखिए और मुझे कमेंट करके जरूर बताईए कि कैसी लगी आपको ये सबजी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें मेडियो नेक्स व्लोग बाई